Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Tatva Chintan pharma chem limited की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। कंसोलिडेटेड स्टैंड अलोन दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। और कंपनी की ओर से two rupees per equity share का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। मिलियंस में नंबर है। इनकम है 102.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 85.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 125.3 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 89 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 113.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर का एक्सपेंस इंक्रीज है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस में डिक्रीज किया, बहुत ही कम हुआ, उसके कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 13.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 7.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया, बट नेट प्रॉफिट वापस से फॉल हुआ क्योंकि 4 करोड़ का टैक्स चार्ज किया और twenty March 23 quarter 9 crore का टैक्स ऐड हुआ था, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। 9.6 करोड़ का प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 3.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 16.9 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। ईपीएस कंपनी का है 4.11 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो गाइस कंपनी का ईयर ऑन ईयर की इनकम और प्रॉफिट दोनों में डाउन है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज हुआ है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 401 करोड़ का और 23 में 429.3 करोड़ का इनकम में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 357.4 करोड़ का और 23 में 380.9 करोड़ का एक्सपेंस में भी फॉल होती हुई नजर आ रही है। लेकिन कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 43.5 करोड़ का और 23 में 44.7 करोड़ का, बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 30.3 करोड़ का और 23 में 45.4 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस कंपनी का 13.26 रुपीज़ का 23 से फॉल देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी को कंसोलिडेटेड में क्वार्टर एंडेड में अगर देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर की इनकम प्रॉफिट में डाउन है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी कंपनी का डाउन देखने को मिल रही है। अगर हम स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करेगा तो कंपनी का इनकम कंसोलिडेटेड जो है ना एवरेज रिजल्ट पेश किया। स्टैंड अलोन में इनकम है गाइस 98.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 87.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 120 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 86 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 80.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 109.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में बहुत कम हुआ, इसके कारण प्रॉफिट इंप्रूव किया है। 12.2 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 6.5 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 6.8 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया, बट टैक्सेस बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा 4 करोड़ का, इसके कारण प्रॉफिट डाउन है 8.2 करोड़ का है और पिछले क्वार्टर में 4.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 16 करोड़ का प्रॉफिट है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है, लगभग फिफ्टी परसेंट का डिक्रीज हुआ है। EPS three point five two rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो एवरेज रिजल्ट पेश किया है, क्योंकि कंपनी का ईयर ऑन ईयर के इनकम प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन फिनेंशियल ईयर एंडेड का भी इनकम प्रॉफिट में डाउन है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम प्रॉफिट में सिर्फ इंक्रीज किया है, इसलिए गाइस कंपनी का रिजल्ट एवरेज पेश किया है। अगर हम शेयर की बात करें गाइस तो twelve hundred forty three point seven rupees पे क्लोज किया, one point two seven percent का तेजी देखने को मिला और कंपनी का रिजल्ट जो है मार्केट क्लोज होने के बाद आया, इसलिए गाइस इसके शेयर में कोई वैसा मूवमेंट नहीं हुआ, इसके शेयर्स का इंपैक्ट, रिजल्ट का कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा है। और अगर हम बात करें गाइस तो zero point three one percent का वन वीक में प्रॉफिट मिला, मतलब कोई वैसा प्रॉफिट नहीं है। वन मंथ में टू परसेंट का प्रॉफिट है, सिक्स मंथ में ट्वेल्व परसेंट का लॉस है, तो थ्री मंथ में सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट का लॉस है और वन ईयर में भी ट्वेंटी सिक्स परसेंट का लॉस है। तो गाइस कंपनी लगातार कॉन्स्टेंटली इसके शेयर में फॉल होता हुआ नजर आ रही है। तो अगर आप इसके शेयर्स में एंट्री करना चाहते हैं, फ्रेश एंट्री, तो गाइस वेट एंड वॉच कर सकते हैं, क्योंकि रिजल्ट उतना अच्छा पेश नहीं किया। और गाइस ये जो रिजल्ट है थोड़ा सा इंपैक्ट कर सकता है इसके शेयर मार्केट में, जो है सो शेयर्स में थोड़ा इंपैक्ट कर सकती है, निगेटिव आ सकता है, गिरावट देखने को मिल सकता है मंडे के दिन, इसलिए थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर सकते हैं। और अगर आप गाइस एंट्री अगर ले चुके हैं गाइस, आप इसमें शेयर होल्डर तो आप इसको एवरेज कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।